हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर option trading technicalanalysis में। अब चलिए बात कर लेते हैं कल हमने क्या डिस्कशन किया था और उसके बाद कल का ट्रेड प्लान करेंगे। फटाफट से आप लोग लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले। अब चलिए बिना देरी करते हुए हम जान लेते हैं। तो देखिए पहले हम देखेंगे Nifty 50 और उसके बाद देखेंगे फिन निफ्टी और फिर देखेंगे हम बैंक निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं हम Nifty 50 के चार्ट के ऊपर है। आज के दिन क्या हुआ, आज के दिन आप लोग देख सकते हैं लिटिल बिट यहां पर गैप अप ओपनिंग हुई। कल हमने क्या डिस्कशन किया था, अगर Nifty 50 18,600 के ऊपर गैप अप ओपनिंग होती है और इस लेवल पर सस्टेन कर जाएगी तब हम यहां पर लॉन्ग जाएंगे, यानी कि सी बाय करेंगे। जब तक इसके ऊपर सस्टेन नहीं करेगी तब तक हम लोग यहां पर कॉल नहीं बाय करेंगे। और नीचे के तरफ शॉर्ट कब करेंगे, नीचे के तरफ शॉर्ट करेंगे 18,490 के नीचे हम यहां पर क्या करेंगे, शॉर्ट करेंगे, यानी कि हम यहां पर पी बाइंग करेंगे। तो आज के दिन जो हमारा कंडीशन था उसको फुलफिल नहीं किया, आज हमने यहां पर ट्रेड को अवॉइड किया। अगर आज के दिन प्रॉफिट नहीं हुआ तो लॉस भी देखने को नहीं मिला, बढ़िया दिन रहा। देखिए मैं आप लोगों को हमेशा कहता हूं, जब तक कंडीशन को फुलफिल ना करे तब तक आप लोग ट्रेड को ना बनाए। अब चलिए कल का ट्रेड प्लान करते हैं। अब देखिए यहां पर, अब यहां पर Nifty 50 के अंदर लॉन्ग कब जाएंगे, लॉन्ग जाएंगे 18,580 के ऊपर हम यहां पर क्या जाएंगे, लॉन्ग जाएंगे। इससे पहले हम यहां पर लॉन्ग नहीं जाएंगे। Let suppose अगर कल के दिन Nifty 50 इस लेवल के ऊपर ओपनिंग लेती है, 18,580 के ऊपर ओपनिंग लेती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोग यहां पर कॉल बाय कर सकते हैं। कॉल कैसे बाय करना है, जब इस लेवल पर 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी तब आप लोग यहां पर कॉल बाय कर सकते हैं और 50 टू 80 पॉइंट टारगेट के लिए आप लोग यहां पर जा सकते हैं। Let suppose अगर कल के दिन Nifty 50 फ्लैट खुलती है, जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है 18,486 का, अगर यहां पर खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर कॉल और पुट नहीं बाय करना है। अगर कल के दिन फ्लैट खुलती है और ये वाला लेवल यहां पर ब्रेकडाउन कर देगी 18,460 का, तो आप लोगों को डाउनफॉल बढ़िया देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर कल के दिन nifty50 flat खुलेगी उस कंडीशन में आप लोगों को यहां पर एंट्री लेना है सिर्फ कंसोलिडेट पर। जब इस लेवल पर कंसोलिडेट करेगी तब आप लोग इस रेंज को मार्क कर लें। जब इस रेंज को यहां पर ब्रेकडाउन करेगी तब आप लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हैं और बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। ध्यान रहे यहां पर अगर ब्रेकआउट करेगी तो हड़बड़ी के अंदर यहां पर आप लोग कॉल की पोजीशन नहीं बनाए क्योंकि रिस्की रह सकता है। अब हम यहां पर शॉर्ट कब करेंगे? शॉर्ट करेंगे 18,460 के नीचे हम यहां पर शॉर्ट करेंगे, यानी कि पी बाइंग करेंगे। अगर कल के दिन nifty50 इस लेवल के नीचे खुलती है तो आप लोग यहां पर से पुट बाय कर सकते हैं। पुट कब बाय करना है? जब इस लेवल के नीचे 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी तब आप लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हैं और 50 to 100 point target के लिए जा सकते हैं। अब चलिए अब हम चलते हैं फिन निफ्टी के चार्ट पर। अब आप लोग देख सकते हैं हम फिन निफ्टी के चार्ट के ऊपर आ चुके हैं। देखिए हमने कल के दिन क्या डिस्कशन किया था, जो अगर फिन निफ्टी 19,480 के ऊपर सस्टेन कर जाएगी तब हम यहां पर लॉन्ग जाएंगे, यानी कि कॉल बाय करेंगे। और शॉर्ट कब करेंगे? शॉर्ट करेंगे 19,330 के नीचे हम यहां पर शॉर्ट करेंगे, यानी कि पुट बाइंग करेंगे। तो क्या यहां पर कंडीशन को फुलफिल किया? बिल्कुल भी नहीं किया। आप लोग देख सकते हैं आज जो क्लोजिंग दिया है 19,330 के नीचे ही क्लोजिंग दिया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं जब मार्केट क्लोज होने लग गया तब यहां पर इस लेवल को ब्रेकडाउन किया। अब चलिए कल का ट्रेड प्लान कर लेते हैं। अब देखिए अब फिन निफ्टी के अंदर लॉन्ग कब जाएंगे, यानी कि सी कब बाइंग करेंगे? सी बाइंग करेंगे 19,500 के ऊपर हम यहां पर क्या बाइंग करेंगे? सी बाई करेंगे। जब तक 19,500 के लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं करती तब तक आप लोगों को यहां पर सी बाई नहीं करना है, क्योंकि आप लोग ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। Let suppose अगर कल के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के ऊपर ओपनिंग लेती है और इस लेवल पर 15 मिनट सस्टेन कर जाती है तब आप लोग यहां पर कॉल बाय कर सकते हैं और 50 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। अगर कल के दिन फिन निफ्टी फ्लैट खुलती है जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है तो आप लोगों को यहां पर वेट करना है। यहां पर आप लोगों को ना तो कॉल बाय करना है ना तो पुट बाय करना है, क्योंकि अगर कल के दिन फिन निफ्टी फ्लैट खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर कंसोलिडेट पर ही एंट्री लेना है। जब इस लेवल पर कंसोलिडेट करेगी तब आप लोग इस जोन को मार्क कर लें। जब इस जोन को यहां पर ब्रेकडाउन करेगी तब आप लोग यहां पर से पुट बाय कर सकते हैं और जब इस लेवल को यहां पर ब्रेकआउट करेगी तो कम क्वांटिटी के साथ कॉल बाय कर सकते हैं, क्योंकि कॉल बाइंग करना यहां पर रिस्की रह सकता है। अब फिन निफ्टी के अंदर शॉर्ट कब करेंगे, यानी कि पुट बाइंग कब करेंगे? तो पुट बाइंग करेंगे 19,270 के नीचे हम यहाँ पर शॉर्ट करेंगे, यानी कि पुट बाय करेंगे। Let suppose अगर कल के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के नीचे खुलती है, 19,270 के नीचे खुलती है और इस लेवल पर 15 मिनट सस्टेन कर जाती है, तब आप लोग यहां पर से पुट बाय कर सकते हैं और 50 to 70 point target के लिए जा सकते हैं। अब चलिए अब हम चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पर। अब आप लोग देख सकते हैं हम बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर आ चुके हैं। बैंक निफ्टी के अंदर हमने कल के दिन क्या डिस्कशन किया था, 44,150 के ऊपर हम क्या जाएंगे, लॉन्ग जाएंगे, यानी कि सी बाइंग करेंगे। शॉर्ट कब करेंगे, 43,830 के नीचे हम यहां पर शॉर्ट करेंगे। क्या आज के दिन कंडीशन को फुलफिल किया? बिल्कुल भी नहीं किया। अब चलिए कल का ट्रेड प्लान करते हैं। तो देखिए अब बैंक निफ्टी के अंदर लॉन्ग कब जाएंगे, यानी कि सी कब बाइंग करेंगे, तो देखिए 44,200 के ऊपर हम यहां पर सी बाइंग करेंगे। इससे पहले हम सी के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे। Let suppose अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है, 44,200 के ऊपर ओपनिंग लेती है, तो आप लोग यहां पर कॉल बाय कर सकते हैं। कॉल कब बाय कर सकते हैं, जब इस लेवल के ऊपर 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी तब आप लोग यहां पर कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट 100 से लेकर के 200 पॉइंट तक का रह सकता है। Let suppose अगर कल के दिन बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है, जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है ये, अगर यहां पर ओपनिंग लेती है जो कि लेवल है 43,790 का, तो ऐसे कंडीशन में आप लोग यहां पर वेट करें, बिल्कुल भी कॉल और पुट के चक्कर में ना पड़े। यहां पर सिर्फ और सिर्फ कंसोलिडेट पर ही एंट्री लेना है। यहां पर आप लोगों को जोन को मार्क कर लेना है। जब इस जोन को यहां पर ब्रेकआउट करेगी तो कम क्वांटिटी के साथ कॉल बाय कर सकते हैं, या फिर इस लेवल को यहां पर ब्रेकडाउन करेगी तब आप लोग यहां पर से पुट बाय कर सकते हैं। अब बैंक निफ्टी के अंदर शॉर्ट कब करेंगे, यानी कि पी कब बाइंग करेंगे, तो पी बाइंग करेंगे 43,740 के नीचे यहां पर शॉर्ट करेंगे, यानी कि पुट बाय करेंगे। Let suppose अगर कल के दिन बैंक निफ्टी 43,740 के नीचे खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर हड़बड़ी के अंदर बिल्कुल भी पुट नहीं बाय करना है। पुट कब बाय करना है, जब इस लेवल पर 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी तब आप लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हैं और 200 से लेकर के 250 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। तो आशा करता हूं Nifty 50, फिन निफ्टी और बैंक निफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।